जी जी वी का पॉपलर सीरिल पवेतर रिष्टा में अर्चना देश्मुक के करदार से फेमस हुए अक्टरस अंकीता लोखंडे इस सीरिल की आन बान और शान हुआ करती थी जिन्होंने सीरिल में एक अच्छी बहू बेटी और पतनी का करदार निभा कर लाकों हिंदुस्तानियों का दिल जीत लिया था लेकिन दोस्तों वैसे तो आप अंकीता लोखंडे के बारे भी बहुत कुछ जानते हैं अगर नहीं तो आज के मारी इस वीज़यों में हम आपको इनके रियल लाइफ साथ ससुर के बारे में ही बताने वाले हैं मगर उससे पहले इस वीज़यों को लाइक करना तिल्कुल ना भूले टीवी इंडॉस्ट्री की गॉर्जिस एक्टरस अंकीता लोखंडे का जन्म 19 दिसम्बर साल 1984 को इंदोर मत्यप्रदेश में हुआ था और इसी वज़ा से इनकी पढ़ाई भी यही से ही कंप्लीट हुई वह बात करें इस बहतरीन अदाकारा अंकीता लोखंडे के अक्टिंग करियर की तो आपको बता रहें इन्होंने साल 1996 में फिर्म खामोशी में चाल्ड आर्टिस के तौर पर क्यामियो रोल किया था हालक इस फिल्म के बाद इन्होंने अक्टिंग से दूरिया बना ली और फिर साल 2009 में टीवी के पापलर शो पवितर रिश्टा में अर्चिना देशमुक के किरदार से टीवी इंडास्टी में टेब्यू किया जिसमें इन्होंने अपने किर्दार अर्चिना देश्मु को बेहदी खुब सूर्दी से परदे पर पेश किया था जिसे दर्शोकोंने खुब ज़्यादा पसंद किया और इसी वज़े से बॉलिवुड मेकर्स ने इने बॉलिवुड की सोपर हेट फल्म मड़ी करनी का और ब महिने तक चलने के बाद और फियर हो गया है एक्टिंग करियर के बाद अगर बात की चाए इनके रियल लाइफ सास ससूर की तो आपको बता दे इन्होंने 14 दिसमबर साल 2021 को बिजनसमेन विकी जान से इशाया दिकी है जिनके माता पिता इनके सास ससूर लगते है वहीं बात कर इनकी सास हुमा की तो आपको बता दे इनकी सास रंजनाजैन है जो के एक बिजनस वुमन है तो वह इनके ससूर का नाम विनोत कुमार है जो पेशेस एक मशूर बिजनसमेन है जो अपने लाइफ में काफी ज़्यादा सक्सेस्पुल है और वो अपनी बहू यानि के अंकि में बिल्कुल ही कम नजर आई है लेकिन बावजूद इसके एक सर उनके साथ घूमने के लिए बाहर आती जाती है और इससे साफ पता चलता है कि अपने सास ससूर के साथ कितना अच्छा बॉंड शेयर करती है जो इने बहु नहीं मलकी बेटी की तरह ही मानते है और प्यार भी देते हैं तो दोस्तों आपको अंकिता लोखंडे के रियल लाइफ सास ससूर के ऐसे लगते है आप अपना जवाब हमें कमिट करके ज़रूर बताए और ऐसे तमाम खबरों को जानने के लिए अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले